Dear student, good evening. स्वागत है आप सभी का हमारे ऑनलाइन क्लास ज्योग्राफी में। आज का हमारा अध्ययन विषय है geography thought और इसमें हमारा जो अध्ययन टॉपिक है वो है भूगोल के विकास में वान हमबोल्ट का योगदान अथवा आधुनिक भूगोल के विकास में अलेक्जेंडर वान हमबोल्ट का योगदान। तो आज के हमारा यह क्लास में हम जानेंगे कि वान हमबोल्ट महोदय ने भूगोल के विकास में किस प्रकार से योगदान दिया है। तो सबसे पहले हम सामान्य परिचय का अध्ययन कर लेते हैं। वान हमबोल्ट महोदय जो थे वो उन्नीसवीं शताब्दी के काल में थे और वे एक महान भूगोल वेत्ता थे जिन्होंने भूगोल और उसकी प्रमुख शाखाओं के साथ साथ अन्य जो विज्ञान है, भूगर्भ विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, प्राणी विज्ञान, जलवायु विज्ञान, इन सभी में भी महत्वपूर्ण योगदान दिया है। यानी कि ये बहुमुखी प्रतिभा के विद्वान थे जो कि अपने सब्जेक्ट के साथ साथ अन्य विषयों का भी ज्ञान रखने वाले थे। अब हम इनके योगदान को किस प्रकार से समझ सकते हैं, इसका अध्ययन करते हैं। वान हमबोल्ट के योगदान, तो अलेक्जेंडर वान हमबोल्ट महोदय है, उनके योगदान को हम इस प्रकार से समझ सकते हैं क्रमवार इसको, ताकि हमको याद करते भी बन जाए। तो सबसे पहला क्या है, उनकी रचनाएं। भूगोल के विकास में उनकी रचनाएं, यानी कि उन्होंने जो शोध रचनाएं की है वो। फिर है वान हमबोल्ट महोदय की खोज, शोध और यात्राएं। भूगोल के क्षेत्र में उनके जो खोज है, शोध है, यात्राएं हैं, उनसे महत्वपूर्ण योगदान मिला। फिर है वान हमबोल्ट की विधि तंत्र या भूगोल के अध्ययन की विधियां। वान हमबोल्ट महोदय ने भूगोल के अध्ययन की अनेक विधियां का निर्माण किया है जो कि भूगोल के विकास के लिए महत्वपूर्ण योगदान दिया। फिर है वान हमबोल्ट महोदय की भौगोलिक संकल्पनाएं या अवधारणाएं या विचारधाराएं। तो वान हमबोल्ट महोदय ने भूगोल से संबंधित या भौगोलिक संकल्पनाएं या अवधारणाएं प्रस्तुत किए हैं जिससे भूगोल के विकास में महत्वपूर्ण योगदान मिला है। अब चलिए इनका अध्ययन कर लेते हैं। वान हमबोल्ट महोदय की रचनाएं। तो वान जो हमबोल्ट महोदय है उनकी फर्स्ट जो रचना है वो है राइनलैंड बेसाल्ट। यह वान हमबोल्ट महोदय का शोध ग्रंथ है जिसका प्रकाशन जो है सत्रह सौ नवासी में हुआ था और इसमें जो राइन बेसिन है इसकी शैलों एवं खनिजों की विशेषताओं का वर्णन है। यानी कि जो राइन बेसिन है, यानी कि राइन नदी घाटी का जो बेसिन है उसकी जो शैल यानी कि चट्टानों की जो रचना है और उन चट्टानों में पाए जाने वाले जो खनिज है उनकी विशेषताओं का वर्णन किया गया था। इसके बाद है जियोनाजिया, ये उनका सेकेंड ग्रंथ है। भूगोल के विषय क्षेत्र और अध्ययन पद्धति से संबंधित है ये बुक और इसका जो प्रकाशन है वो सत्रह सौ तिरानवे में हुआ है। फिर है तीसरा जो है नए महाद्वीप के भूमध्य रेखीय प्रदेश की यात्रा। ये दक्षिण अमेरिका पर आधारित यात्रा है। जो हमबोल्ट महोदय है उन्होंने दक्षिण अमेरिका की यात्रा की, किस प्रदेश की, भूमध्य रेखीय प्रदेश की।
इसके बाद है मध्य एशिया। ये मध्य एशिया से संबंधित इनकी रचना है। इन्होंने मध्य एशिया की यात्रा करते वक्त इसको बनाया था या रचना की थी। फिर है मेक्सिको और क्यूबा का प्रादेशिक भूगोल। तो ये वान हमबोल्ट महोदय है, उन्होंने मेक्सिको और क्यूबा प्रदेश का जब भ्रमण कर रहे थे उस वक्त उसका पर्यवेक्षण करके मेक्सिको तथा क्यूबा का प्रादेशिक भूगोल नामक जो रचना है उसको लिखा है। फिर है कास्मस। ये वान हमबोल्ट महोदय का प्रसिद्ध कृति है जिसमें विश्व का विस्तृत वर्णन किया गया है। इसके प्रथम खंड में ब्रह्मांड के स्वरूप का सामान्य वर्णन किया गया है और दूसरे खंड में प्रकृति के चित्रण और वर्णन में जो मानवीय प्रयास है उनके इतिहास की चर्चा की गई है। यानी कि जो प्रकृति का चित्रण है, स्वरूप है, उसमें मानवीय का जो प्रयास है, मानव के जो प्रयास है या प्रयास है, उन सभी का सम्मिलित वर्णन किया है। फिर तीसरे खंड में खगोल विज्ञान का वर्णन किया गया है, आपके जो नक्षत्र, भूग्रह वगैरह, तारे वगैरह हैं उनका अध्ययन किया गया है। फिर चौथे और पांचवें खंड में पृथ्वी का मानव ग्रह के रूप में वर्णन किया है, यानी कि पृथ्वी क्या है, जो पृथ्वी ग्रह है वो मानव का निवास गृह है, इस रूप में इसका वर्णन किया है। तो इस प्रकार से उनका वर्णन किया है उन्होंने। ये हो गई हमबोल्ट महोदय की रचनाएं। अब हम अध्ययन करते हैं हमबोल्ट महोदय की शोध कार्य एवं यात्राएं। तो हमबोल्ट महोदय ने अनेक शोध कार्य एवं यात्राएं की है जिनका हम अध्ययन करेंगे। वान हमबोल्ट महोदय ने लगभग चौंसठ हजार किलोमीटर लंबी खोज यात्राएं की थी और तथ्यों का सूक्ष्म निरीक्षण पर्यवेक्षण किया था। यानी कि उन्होंने जितने भी शोध कार्य किए, खोज कार्य किए और यात्राएं किए, अपनी यात्राओं के दौरान उन्होंने सूक्ष्म निरीक्षण किया, यानी कि उनका कंप्लीट अध्ययन किया, इसके बाद उसका पर्यवेक्षण करके अपना शोध प्रबंध प्रस्तुत किया। उन्होंने अपने परीक्षकों द्वारा एकत्रित तथ्यों का युक्ति संगत विश्लेषण किया, यानी कि तर्कपूर्ण विश्लेषण किया और भूगोल को एक वैज्ञानिक रूप प्रदान किया। तो इस प्रकार से उनका योगदान जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि जो हमबोल्ट महोदय हैं उन्होंने भूगोल को वैज्ञानिक रूप प्रदान किया है। ये एक महत्वपूर्ण पॉइंट है। वान हमबोल्ट महोदय ने दक्षिण अमेरिका, उत्तरी अमेरिका का जो मैक्सिको क्षेत्र है, कोलंबिया है, इक्वाडोर, पेरिस है, मेंडिल है, वियना है, फ्रांस, वेनेजुएला, इन क्षेत्रों की यात्राएं किए हैं। और वान हमबोल्ट महोदय ने अपनी खोज यात्राओं के दौरान विभिन्न स्थानों की तापमान, ऊंचाई, वायुदाब, पवनों की दिशा, अक्षांश एवं देशांतर रेखाएं, समुद्र तल से ऊंचाई, चुंबकीय विभिन्नता, शैलों की विभिन्नता, वनस्पति प्रकार, इन प्रकार की विशेषताओं का गहन अध्ययन किया, सूक्ष्म अध्ययन किया, निरीक्षण किया और उनकी शुद्धता के साथ अपना शोध कार्य प्रस्तुत किए।
ये हो गया उनकी खोज, शोध और यात्राएं। अब हम अध्ययन करते हैं हमबोल्ट महोदय की विधि तंत्र या भौगोलिक अध्ययन की विधियाँ। तो हमबोल्ट महोदय ने भूगोल के विकास में किस प्रकार से योगदान दिया है वो इससे हम समझ सकते हैं। भूगोल के अध्ययन की जो विधियाँ हैं इनका इन्होंने निर्माण किया है। तो उनका फर्स्ट जो है वो है अनुभविक विधि। भूगोल के अध्ययन में अनुभविक विधि का किस प्रकार से योगदान है, तो इनके द्वारा तथ्यों का प्रेक्षण, परीक्षण, मापन आदि प्रयोगात्मक विधि द्वारा जानकारी प्राप्त की जाती है। वान हमबोल्ट की अध्ययन पद्धति आधुनिक एवं आगमनात्मक थी। तो इसका योगदान कैसे भूगोल में है, क्योंकि भूगोल एक क्या है, प्रायोगिक विषय है। हर एक चीज़ को हम डायग्राम से और वास्तविक रूप से समझ सकते हैं आसपास के वातावरण से। इसीलिए भूगोल को अध्ययन करने के लिए प्रेक्षण, परीक्षण और प्रायोगिक तीनों क्रियाओं और मापन की सभी की आवश्यकता होती है। फिर है क्रम विधि, यह इनकी सेकेंड अध्ययन विधि है। तो इनके द्वारा तथ्यों का अध्ययन वर्गीकरण विधि से विषय क्रम अनुसार किया जाता है। यानी कि भूगोल का हमें किस प्रकार से अध्ययन करना चाहिए, क्रमवार। जैसे कि किसी भी एक सब्जेक्ट को ले लेते हैं तो उस सब्जेक्ट से संबंधित सभी तथ्यों का अध्ययन हमें करना चाहिए और वह कैसे व्यवस्थित ढंग से इकाईवार करना चाहिए उनके विषय क्षेत्र के अनुसार। फिर है तुलनात्मक विधि। इसके अंतर्गत जो दृश्य घटनाएं हैं, तथ्य है, उन विवरणों का प्रतिरूप एवं जो परीक्षण है उनका तुलनात्मक निष्कर्ष निकाला जाता है। उन इसके बाद उनका समानीकरण किया जाता है। जैसे कि आपके मध्य भूगोल क्षेत्र का दो तथ्य रख दिए जाते हैं तो आप उसको क्या करेंगे, उसका तुलनात्मक अध्ययन करेंगे। यदि आपके सामने एक उष्णकटिबंधीय जलवायु रख देते हैं और एक उपोष्णकटिबंधीय जलवायु रखते हैं तो आपको उसका तुलनात्मक अध्ययन करना चाहिए, क्योंकि यहाँ का जो सिचुएशन होता है वो कुछ और होता है और यहाँ का सिचुएशन कुछ और होता है। इसी प्रकार फिर है रेखा चित्र। तो आप सभी को पता है कि भूगोल को हम डायग्राम के माध्यम से ज़्यादा एक्सप्लेन कर सकते हैं या अच्छे तरीके से प्रस्तुत कर सकते हैं, या कोई भी विषय हो उसको रेखा चित्र के माध्यम से हम सरल और सरस रूप में प्रस्तुत कर सकते हैं। तो इसी के आधार पर जो हमबोल्ट महोदय हैं उन्होंने रेखा चित्र विधि को भी भूगोल का अध्ययन विधि में सम्मिलित किया। इनके अनुसार तथ्यों के वितरण प्रतिरूपों को अधिक स्पष्ट करने के लिए मानचित्र और आरेखों का प्रयोग किया जाता है। फिर है सूक्ष्मता और परिशुद्धता। तो इसमें परीक्षण की सूक्ष्मता और यथार्थता पर विशेष ध्यान दिया जाता है और तथ्यों की माप सूक्ष्म ढंग से की जाती है ताकि ये क्या हो, सार्वजनिक सत्य हो। तो ये हो गया उनकी अध्ययन की विधियां या विधि तंत्र, जिसका भूगोल के विकास में महत्वपूर्ण योगदान रहा है। फिर है वान हमबोल्ट की भौगोलिक संकल्पना, विचारधारा या सिद्धांत अवधारणा जो भी है वो इस प्रकार से है। तो जो वान हमबोल्ट महोदय है इन्होंने किस प्रकार से भौगोलिक संकल्पनाएं या विचारधारा प्रस्तुत की है इसका अध्ययन करते हैं। वान हमबोल्ट महोदय ने एक वैज्ञानिक विषय के रूप में भूगोल को स्थापित किए हैं और उन्होंने कई महत्वपूर्ण संकल्पनाएं दी है जो इस प्रकार से है। फर्स्ट जो है वो है मानव गृह के रूप में पृथ्वी तल का अध्ययन।
आप सभी उनके रचना में भी देखे हैं कि जो पृथ्वी है उसको मानव निवास के रूप में उन्होंने रचना किए हैं। तो इसी वाला फर्स्ट टॉपिक या संकल्पना है उनका। तो हमबोल्ट के विचारधारा के अनुसार भूगोल में पृथ्वी के तल का अध्ययन मानव गृह के रूप में किया जाता है, क्योंकि पृथ्वी में कौन निवास करता है, खास करके मानव निवास करता है। और पृथ्वी में जो सबसे बुद्धिमान कहे या दिमाग वाले जो भी कहे वो मानव ही है। मानव की जो बौद्धिक क्षमता है उसके आधार पर ही मानव और पशुओं को अलग किया जाता है। तो इसमें पृथ्वी को मानव गृह के रूप में अध्ययन किया जाता है। और हम पृथ्वी का अध्ययन इसलिए करते हैं क्योंकि यहाँ पर मनुष्य निवास करते हैं, कोई और निवास करते तो कौन अध्ययन करता है इसका, मानव ही तो अध्ययन कर रहे हैं ना इसका। इसी आधार पर इन्होंने कहा है। हमबोल्ट की यह संकल्पना तब से आज तक मान्य रही है और सभी विद्वान इसको मान्यता देते आए हैं। मानव गृह के रूप में पृथ्वी तल का अर्थ है पृथ्वी के उस भाग से जिस पर मानव निवास करते हैं और जहां मानव क्रियाएं होती रहती है, चाहे वो विभिन्न प्रकार के स्तर में हो। ठीक, तो ये है मानव गृह के रूप में पृथ्वी तल का अध्ययन। फिर सेकंड उनकी जो विचारधारा है वो है स्थानिक वितरण का विज्ञान। अब ये स्थानिक वितरण का विज्ञान से आप क्या समझते हैं? प्रादेशिक स्वरूप है ये स्थानिक वितरण, यानी कि प्रादेशिक वितरण से संबंधित है ये। हमबोल्ट भूगोल को विश्व के स्थानिक वितरणों या क्षेत्रीय वितरण का विज्ञान मानते हैं, क्योंकि पूरे विश्व में अनेक प्रकार के स्थान हैं जो एकरूपता के आधार पर अलग-अलग प्रदेशों में बटा हुआ है। इसी आधार पर ये जो सिद्धांत है या संकल्पना है उसको प्रतिपादित किए हैं हमबोल्ट महोदय ने। भूगोल वेत्ताओं ने इस संकल्पना को स्वीकार किया और स्थानीय वितरण की संकल्पना भूगोल की मौलिक संकल्पना बन गई, यानी कि प्रादेशिक वितरण या स्थानीय वितरण या क्षेत्रीय वितरण की जो संकल्पना है इसका मूल संकल्पना बन गया। और स्थानिक वितरण की संकल्पना नहीं भूगोल को अन्य क्रमबद्ध और या वर्गीकृत विज्ञानों में स्वतंत्र विषय के रूप में इसको पृथक स्थान प्रदान किया है। फिर है सामान्य भूगोल की भौतिक भूगोल है, यानी कि जो हमबोल्ट महोदय हैं उन्होंने बताया है कि सामान्य भूगोल ही भौतिक भूगोल है। इस तथ्य पर उन्होंने संकल्पना प्रस्तुत किया है। तो वारेनियस द्वारा विश्लेषण सामान्य भूगोल के अंतर्गत प्राकृतिक तत्वों के साथ मानव का अध्ययन भी सम्मिलित था। इसी के आधार पर जो हमबोल्ट महोदय है उन्होंने सामान्य भूगोल को भौतिक भूगोल कहा है। भौतिक भूगोल मानव भूगोल में वर्गीकृत नहीं था उस समय, उसको एक साथ अध्ययन कर रहे थे पिछले जो समय है उस समय। और हमबोल्ट महोदय ने विश्व भूगोल या सामान्य भूगोल के लिए भौतिक भूगोल शब्द का ही प्रयोग किया है, स्पेशल भौतिक भूगोल शब्द का प्रयोग किया है। उसके अंतर्गत मानव भी भूगोल है और सामान्य भूगोल के अंतर्गत कौन आता है, मानव भी इसके अंतर्गत आ जाता है। किंतु भौतिक भूगोल में मानवीय अध्ययन भी सम्मिलित होता है, ये सभी आपको तो पता ही है। इस प्रकार हमबोल्ट द्वारा प्रतिपादित भौतिक भूगोल सामान्य भूगोल का ही दूसरा नाम है, क्योंकि सामान्य भूगोल के अंतर्गत क्या आ जाता है, भौतिक और मानव दूसरा भी आ, और मानव दोनों आ गया।
और भौतिक भूगोल के अंतर्गत मानव का भी अध्ययन करते हैं। भौतिक जो तत्व है उनका मानव पर प्रभाव पड़ता है और मानव का भौतिक तत्वों पर प्रभाव पड़ता है। इसी आधार पर इसको कहा गया है कि सामान्य भूगोल ही भौतिक भूगोल है। फिर उनका नेक्स्ट जो संकल्पना है वो है भूगोल भौतिक <coughs> एवं मानवीय संबंधों का अध्ययन है। अब ये कैस, किस प्रकार से है इसका अध्ययन करते हैं। हमबोल्ट के विचार धारा के अनुसार भूगोल में जैव और अजैव सभी तथ्यों का अध्ययन करते हैं, चाहे वो जैविक है यानी कि वो प्रकृति, पेड़ पौधे, वनस्पति, मानव, जीव जंतु सभी का, और अजैविक इनके यानी कि पेड़ पौधे के साथ साथ हम किसका अध्ययन करते हैं, मिट्टी, खनिज लवण, इन सभी तत्वों का भी अध्ययन करते हैं, स्थलाकृतियों का अध्ययन करते हैं। ये सभी क्या है, अजैव तथ्य है। प्रकृति के संबंध और मानव के संबंध, इन सभी का अध्ययन करते हैं। प्रकृति और मानव के प्रभाव का अध्ययन करते हैं। इनके मध्य पाए जाने वाले जो विश्लेषण तंत्र है, पारिस्थितिक तंत्र है, उनका भी अध्ययन करते हैं। तो इसी के अनुसार उन्होंने ये जो संकल्पना है भूगोल भौतिक एवं मानवीय संबंधों का अध्ययन करता है, इसका प्रतिपादन किया है। इनके अनुसार संबंधों की खोज करना भूगोल वेत्ताओं का परम कर्तव्य होता है कि मानव और भौतिक तत्व के मध्य क्या संबंध है। ये फिर है भूगोल की विषमता एवं विभिन्नता। ये इसकी अन्य संकल्पना है, भूगोल की विषमता एवं विभिन्नता। तो हमबोल्ट महोदय के अनुसार क्रमबद्ध विज्ञानों के अध्ययन के लिए जाने वाले तथ्यों में समरूपता एवं समानता पाई जाती है, किंतु भूगोल के अध्ययन के लिए किए जाने वाले तथ्यों में विषमता या विभिन्नता पाई जाती है। इसे अलग-अलग तथ्यों द्वारा अध्ययन किया जाता है, मानचित्रण विधि द्वारा, व्याख्यान विधि द्वारा, व्याख्यात्मक विधि द्वारा और वितरण विधि द्वारा। ये सभी अलग-अलग इसके अध्ययन विधियाँ वगैरह हैं। और एक स्थान से दूसरे स्थान पर विद्यमान तथ्यों में सामान्यतः ज़्यादा कुछ नहीं होता, उन्हें विभिन्नता अधिक पाई जाती है, जिसका विश्लेषण करना भूगोल वेत्ताओं का कर्तव्य है। अतः उनको तथ्यों को विषमता या विभिन्नता हमेशा देखी जाती है। फिर इनकी अन्य जो संकल्पना है वो है पार्थिव एकता। तो ये पार्थिव एकता क्या है, इसका अध्ययन करते हैं। हमबोल्ट का पार्थिव एकता में अटल विश्वास था। उनके अनुसार प्रकृति की जैविक और अजैविक सभी तथ्य परस्पर संबंधित होते हैं, वो एक दूसरे पर निर्भर होते हैं। जो जैविक तथ्य है वो अजैविक तत्वों पर प्रभाव डालता है और जो अजैविक तत्व है वो जैविक तत्वों पर प्रभाव डालता है, यानी कि इनका अंतर संबंध आपस में रहता है और ये एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। इसलिए पृथ्वी की सही व्याख्यान समान रूप में ही की जा सकती है। संपूर्ण प्रकृति में एकता पाई जाती है और भूगोल में इन्हीं एकता का अध्ययन किया जाता है, जिसे पार्थिव एकता के नाम से जाना जाता है, यानी कि भौतिक और जो जैविक तत्व है इन सभी का अंतर संबंधित अध्ययन करना, यह है पार्थिव एकता अध्ययन। फिर है इसका निष्कर्ष। तो उपरोक्त सभी तथ्यों के आधार पर ही हमबोल्ट महोदय को आधुनिक भूगोल का जनक कहा जाता है और हमबोल्ट महोदय ने भूगोल के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया है।
उन्होंने भूगोल के अध्ययन के लिए अनुभविक विधि, आगमनात्मक विधि, तुलनात्मक विधि, रेखा चित्र विधि आदि का प्रयोग किया है और साथ ही सूक्ष्म अध्ययन एवं शुद्धता से अध्ययन करने पर जोर दिया है। ये इसका निष्कर्ष हो गया। अब इसका संदर्भ ग्रंथ का तो हम इसमें कौन कौन से बुक से इसका अध्ययन किए हैं उसका नाम है इसमें। इसके अंतर्गत है भौगोलिक चिंतन का इतिहास जो है एच डी मौर्य महोदय का, फिर है भौगोलिक चिंतन एवं विधि तंत्र डॉक्टर you we Singh का, और भौगोलिक चिंतन चतुर्भुज मेमोरियल और एम एस सिसोदिया महोदय का। इन सभी बुक के आधार पर इस ये जो टॉपिक है इसको क्रिएट किए हैं। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।